वेलकम बैक टू दे चैनल रायपुर से पूरी पहुँचने तक का अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो इसके पहले वाला वीडियो जरूर देखिए तो ये पूरी में हमारा पहली सुबह है और मैंने कॉफी पी और एक बहतरीन रास्ते पे हम निकल पड़े बहुती खूबसूरत जगा जा रहे हैं बहुती इंट्रेस्टिंग और बहुती रेरली विजिटेड जगा जा रहे हैं ऐसी जगा जहां पे सिर्फ आर्टिस्ट ही आर्टिस्ट है बहुत सारी कलाकृतिया देखने को मिलेंगी कहां आगे देखते हैं यह है रगुराजपुर एक ऐसा गाउं जहां सिर्फ आपको आर्टिस्ट मिलेंगे मेरी खुश किस्मती रही कि कुछ लोगों ने मुझे समय दिया और इंटर्वियू दिया उनके मूँ से आप उनकी जुबानी उनकी कहानी खुदी सुनिये चलिया आगे देखते हैं कि यह वहला 25 का है यह शाड़े छेजर का है अच्छी बाहर अगर कोई लगाया उट्डूर में तो कलर उड़ता है नहीं तब कलर मड़म सो सो साल है रहेगा कलर का पर और कैन्वास का पर हम यह गयारेंट देंगे है सो सो साल ही रहेगा है लेकिक यह जगन नहीं कि यह जगना नाजी देखिए उसका फिनिसिंग कर इसमें आझाया भिके यह तबहता वरी यह करीगरी में फरद और यह लक्डी का सामाज यह उयवर आपके बंद जाती है इसे बंद में रखा है इसे प्तेंटिंग हो आपक जगन्ना जी का पूरा सरीर में उन्टा स्टोरी हुआ है इनका आंख में देखिए इधर विश्वरूपे इधर राम अभिशे के यह वाला सब मुहारास है और इधर पन्नंत श्रयन है यह दर्शावबतार हुआ है भगवन विश्णूं का दर्शावबतार है यह कृष्ण भ भगवान का पुरा कहानी है रामायन का कहानी भी है कि अधर पिता जी का काम है अरे भगवान जी हम लग भगवान मेरा नाम है भगवान शाव मेरा अगुरासपूर का यह आटिस्ट हूं हम लग चाहते हम लोग जिसे मेहनत करके वह पेंटिंग से बनाते हैं आप लोग सब खरी दिए प्लीज वह सब करेंगे तो हमारा गाओं में भी बहुत सारे डेवलोब भी हो सकता है कि हम लोग बाकी और कुछ काम नहीं करते हमा यहां के घरों में घर के मेंबर्स सारे इंवॉल्व रहते हैं पेंटिंग करने में यह देखी इनके घर की बच्चियां किस तरह से पेंटिंग कर रही हैं पूरा जो पेंट है वो भी हैंड मेड रहता है अलग अलग चीजों से यह पेंट बनाते हैं इन फैक्ट यह जो कैन झाल झाल पूरा गाउं इतना खूबसूरत सा कैन्वस लगता है अपने आप में हर घर खूबसूरत है यहाँ पे पटचित्र हर जगा बना हुआ है घरों के बाहर बना हुआ है और ऐसा नहीं लगता कि कोई म्यूजियम में आ गया है इन घरों में स्कल्प्चर्स बन रहे थे बहुत सारे प्यारे मेमरीज और एक्सपिरियंस लेकर हम वहाँ से निकले थोड़ी सी लगी थी प्यास और थोड़ा सा भूक तो हमने देखा डाब और नारियल पानी पी ने हम रुख गए मीज़ा सा नारियल खाने के बाद हम निकल पड़े एक बहुत ही खास मंदिर देखने जो की है चौसर्ट योगिनी मंदिर इस मंदिर की बहुत सारी मान्यता हैं पूरे डिटेल में मैं आगे बताती हूँ चलिए झाल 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 लॉण شाण आगो झाल झाल मान्यता है तो ASI की तरफ से archaeological importance दिया गया है और काफी ज़ादा clean और properly kept मंदर है यह यह टेंपल 64 जोगे निए टोटल भारत में 4 है औरिशा में 2 है इस गाम का नाम हिरापूर और अधर साइड में वस्टन औरिशा में याएक है राणीपूर जारेल बलाएंगर डिस्टिक 2200 से 500 किले मिटर से और MP में दो है आउट ओफ स्ट्रेट में खजुराओ भरागाट में इस चौशोड जोगी ने मतलब सब दुर्गा माता का चौशोड रूप यह रक्त बीर जी असूर को मारने के लिए दुर्गा ने चौशोड रूप लिया था आप देखेंगी चौशोड जोगीनी सब खंडे थे इस मुगल के टाइम में हंडेत किया है तुशोड जोगीन आप देखेंगी सबका बाहाँ और सबका नाम सबका है सबका ज्ट्री डिजाइन 64 डिफ्रेंट का होता है एक प्रमुक तंत्रस्वादना पीठ है और इनाइन सेंचुरी और यह बिफोर लिंगराजपूरी कुणारक से 300 साल पहले और यह जो बाहर है नवदुर्गा है नौक अत्ता यानि एक साल में दो बार नवरातर होजाना वहीं नवदुर्गा है तो मा पास्टे में रात को अच्छली का भोग चुड़ाती तर पहले 20 वक्री यह बली हो रहा था अब यह मंदर गमेट का अंडर में एसाइक अंडर में तो इसलिए अलाव नहीं करते हैं तंत्र पुजा करने के लिए रात को शर्फ दिन में जो भी तंत्रिक लोग यहां आते मे दुर्गान चोश्ट रूप लिए था उनमें चोश्ट देपका देवी रूप में है और गनेश जी फिमेल रूप में आपको देखने क्लिए मिलेगा अच्या लेट ने नुका में अब्ली जो गहां नोनाज महामाया दूर्गा और दसमावद्य कर श्कमा तुर्चा उस्क पूजा करते थे इसके बाद बाहर से नवदुर्गा पूजा जिन अंदर आके 64 जोगी नी पूजा आते ना करते थे अब यह देखिए आपके सब का नाम भी है जब किचंडी का देवी है इतारा देवी है नर्मदा जमूना मानंदा बारोनी गाउरी इंद्रयानी बरहाई प पंचवराई बाद्ध्यरूपी चर्चीका वेतारी छिन्नमस्ता छिन्नमस्ता अल्चोर दस्मा विद्या में एक है इरा हुदुशा बन्ने से पुजा गरते तिन्ध्यवासीनी चलतामीनी घटवारी काकराणी शरस्वती बिरूपा कुबेरी धल्यूकी नरसिमा देखो फ पिरोजा बिकटनाइना महालक स्मीप कुमारी जो महामाया दुर्ग इस मंदिल का अधिस्तात्रिक उनका टेन आर्म से और लोटस को पर सांत रूपने माका पुजा सुभी चार बास से शुरू होता है नया साड़ी पेमना दो पर कुराहिजल का प्रसा चड़ता है शांको बालती होता है साथ बजी गेट बांद हो जाता है कि करकारी सरपासा जस्चा अघोरा रुद्रो काड़ी देखी गनेश जी फिमेल रूप में गध्धय के उपर है इस बिन्भ्यावारी में बीरोकुमारी माहिस्ष्वरी अंभीका कामाख्या देवी चंद्रकंती, स्तुथि, काली, पुम्मा, नारायनी, समुर्द्री, ब्राम्होन, ज्वालामुखी, अग्निकोत्री, आधिती, बगडामुखी ये सत्रुनास के लिए बुजा गरते है स्वाहा, चामुंदेश्वरी, मारूति, प्रंगा, धुम्मावत्ति, इने गंधारी, ये सर्कुलार में शिक्स्टि गे, और इस चंदी मंदव पे, चार जोगीन ही, चार भैरव है, भैरव मतलब फॉर्म और सीवा, इस इस काल भैरव, और इस एकपाद भैरव, वाल अर्या स्टंग भैरव, और ए उद्रव हैरव, और इस इक्स्टिवन नमर में शिके, विलाइजिया इस को, सर्वामंगला, 62 बाजिता बीर, पंडित जी वस काइंड एनफ टो टेल एवरिथिं इन डीटेल इसके बाद हम यहां से निकल पड़े शाम हो चली थी तो हमने सोचा थोड़ा सा टाइम बीच पे गुजारते हैं तो हम अपने होटेल की तरफ निकल पड़े जो की था मरीन ड्राइफ पे वहीं चलते हैं बाद हम पे बाद हैं झाल झाल भूक लगले नगी और बीच के उपर ही एक बहुत प्याड़ा सा फूट ट्रक था जिसमें बहुत लजीज खाना था तो हमने सुचा वायनोट डिनर यहीं किया जाए गाड़ी के सारे दर्वाजे खोल दी खिड़किया खोल दी बीच में बैट कर आराम से हम खाते पीते डिनर करके होटेल की तरफ कहा काफी लेट हो गया था ठक गये थे बड़ बड़ करते करते मैं कमरे में घुसी और यह चाबी खुल नहीं रहा था फिर फाइनल यह खुला मैंने स्विच ओन किया जो बड़ी मुश्किल से हुआ क्योंकि मुझे दिखी नहीं रहा था वो स्लॉट and then टड़ा so it was my birthday surprise husband ने काफी मैनत की थी और मेरी best friend ने और उसकी बिटिया ने cake भिजवाया था तो मैंने दो cake काटे और आपके साथ share कर रही हुए moment so happy birthday to me and we enjoyed a lot hope you liked the video thank you so much for watching and being a part of it don't forget to like comment share and subscribe अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं bell button दबाना ना भूले bye bye